नमस्कार मी हर्शाली इतगूच या कारिक्रमात अपला स्वागत या कारिक्रमात अपन विवीद आजार अड त्यावरिल उपचार या बदल चर्चा करतास्तो अड तद्यान कोड़ून मार्ग दर्चन देखी लगेतास्तो अड या अच्छा अपला विश्या है स्वाधू पिंडाचा करकरोग आणि उपचार परिया है आणि या बर चर्चा करना सेटी आपला सो बता है डॉक्टर राजेश शिंदे नमस्कार डॉक्टर स्वागत आही तुमसा डॉक्टर राजेश शिंदे हैक सीनियर सर्जिकल अंकोलाजिस्ट अपोलो होस्पिटल नवी सर्जिकल अंकोलोजी मदे तैंचा 10 वर्शान हुन अधिक सा अनुभवा है डॉक्टर शिंदे यानि टाटा मेमोरियल होस्पिटल मुंबई ये तुन सर्जिकल अंकोलोजी से प्रशिक्शन पूर्ण के ला है तैनी सेवरेंस होस्पिटल योनसे युनिवर्सिटी सोल ये रोबेटिक शस्त्र क्रिये सो प्रशिक्शन गेतला है तर सर्वात अधि स्वाधूपिंट मेंजे काई या बदल डॉक्टर संगा सर्वात अधि धन्यवाद फ़र मला आज इथे या कारेकरमत बोलोले बदल सर्वात अधि मी आंखे गोश्टो संगोई ची तो कि नोहेंबर हा महीना दर वर्शी जग भरात पैंक्रियाटिक कैंसर कि वा स्वाधूपिंटा जा कैंसर अवेर्नेस महीना मुनुन साजरा के ल पैंक्रियाटिक कैंसर कि वा स्वाधूपिंटा जा कैंसर या वर चर्चा करना रहे पैंक्रियाटिक कि वा स्वाधूपिंटा है एक अपले शर्यातल कि वा मानुवी शर्यातिल एक महत्वाच अवयव ग्रंथी कि वा ग्लैंड आहे पैंक्रियाटिक कि वा स्वाधूपिं बिबद गया करना साथ काम करना री ही फिलान्क्रिय्ज ग्लांड है आपने वह एका में ऐसी ग्रांड की वह ग्रंथी आहे शरीया मदली कि जा जी एंडोक्राइन आनि एग्जोक्राइन हर्मोनल फंक्शन्स कि वह हर्मोन सिक्रेट करते हैं. ओके, मैं यहां स्वाधूपिंडाचा करकरो, मनझे एग्जेक्टली काया है स्वाधूपिंडाचा करकरो? ओके, और रेड़िगन नोर्मली पैंक्रेट चार्ण स्पाइशी नॉर्मल सेलस सन्त था यहां अनियंत्रियत पने डिवाइ और विभाजित होता, लोर्मल सेल्स अंकट्रोली बेड होता और नोर्मल सेल्स अन्पोली दिवाइब बोल्फ नियुक्त होता तया वी बड़ित न हुए अच्रु डेवल्पमेंट होते हैं धन्त्याह क semua लापन पैंक ट्रीकेंल थिल्पमेंट हुए ल sublet eg मुश्यहीं नित्यारा किशीू नित्याों जो ट्रीपेंड ड्रीकेंड सथे ईंट्री जिसधार e यह का मगारी ख़ेस्ट को entity और है गारता कि अर Gray घरा कावल लिभी कोस्त को जिरेडिक आवियफ सुद्दांरा दिया रहा पोर्ष्म, जिरेमिया केज्ट कि अदर Beef, भामी तुम् कव्क काlaw bowl 3 भूख न लागने अनि बर्याच विड़ा पेशंट ला पोटा माधी दुख न सुधास्ता अनि पाठ दुखी जा पन तरास हो शकता हूँ बरुबरु बरुबरु डोक्टर राजेश यह मागे नेमकी काय करना सुच्छताथ स्वाधू पिंदा चा करोगा चा मागे नेमकी क अनि पाठ चाहिका नासु शकताथ एका शब्दा संगाई चाहर जाल तर पैंक्रेटिक कैंसर चाहर प्रण है अजप्रेंत अपलेला उमग लेले नहीं आए कि वा कलेल नहीं है पन कही गोश्टी आहे जला में रिस्क फेक्टर मनतो जान चाह मुझे पैंक्रेटिक कैंसर प पॉसिबिलिटी कि वा शक्यता वाड़ते आनि ते रिस्क फेक्टर ते कोन ते तर त्या मदे वाड़ता हुए मेल जेंडर मध्यपान मंझे एक्सेसिव अल्कोहलिंटिक स्मोकिंग मंझे धुम्रपान शारीरिक स्थूल पना मंझे ओपिसिटी आनि काही वेड़ा क्रोनिक पैंकराटाटी सुद्धा पैंकराटी कैंसर चे डेवलेप्मेंट ला कार्निबुत स्थू अगदी फार कमी प्रामानात पैंकराटी कैंसर हाँ फैमिलियल मंझे हेरिडेटरी अपन आड़ला जातो हेरिडेटरी कि वा फैमिलियल मंझे एकाच कुटूम बाद कि वा फैमिल जासत व्यक्तिन ना पैंकरेटिक कैंसर होतो कि वह कुंता ही कैंसर होतो त्यावली आपन तला फैमिलेल कि वह हरीटेटरी कैंसर असा मनतों बरबर महें स्वाधुपिंटा चा करकर होगाचे नेमका निदान कशा प्रकारे केले जाओ शकता जेवा आमचा कडे पैंकरेटिक कैंसर चा स्वाधुपिंटा चा करकर होगाचे एक आदा व्यक्ति थराविक लक्षन ग्योंने तो त्यावली आमी काही टेस्ट करतो त्यामदे काही रिडियोलोजिकल टेस्ट असताथ ब्लड टेस्ट असताथ सांगायचे जाले तर ब्लड टेस्ट मदे ट्यूमर मार्कस अचा उपयोग केला जातो सीए 99 नावाचे एक विशिष्ट द्रवा पदार तसतो त्या स्वाधुपिंटा चा करकर होगाचे पेशी सिक्रीट करताथ किवा प्रोडूस करताथ सवाधूपिंटा चा करकर होगाला निधान करनेात मदद करतें तैचा वित्रिकत अल्ट्रा स्वाध रख्यामर क्तेढों के आप डामाला क्लताथ क्योंति में आजार जो हए कि आपकर करकर हो जो आए तो में का पुठे आहे पैंकरीश स्वाधुपिंटा चा कून त्या भ दोक्टर में यावर उप्चार पर याए काया है नेमके? स्वाधुपंड़ा कैंसर जेवा निदान केला जाता तर अराउंड 60-70 परसंट मंझे 60-70 टक्के रुगन हे क्यूर नॉन क्यूरेबल स्टेज मद आसतात मंझे तैनना क्यूर आपन करू शकत नहीं तो तैनना आमी फक्त जे उपचार आसतो ते तैन्ची क्वालिटी ओफ ला ale जाते की करकरोग कौंता स्टेज मदे निदान जाले लाहे करकरोगा चा या करकरोगा चा जन्रली चार स्टेजे सकता सुरुव кстати staage 1 आने stage 4 आने stage 4 सो करकरोगा चांप्रवास आ stage 1 टो stage 4 मद ए klengbt तैन्चोर ट्रिट्मेंट कि उपचार सुद्धा या स्टेज वरसद डिपेंद असता बाई इंलार्ज जेवा करकरोग पैंक्रेश मुदह लिमिटेड कि आतम है सतो तेवा ताला मैं स्टेज ओन असर के हमनतो जेवा करकरोग पैंक्रेशचा बाहर आजू-बाजू-चा लिंफनोड ग कि तवा तो स्धेज 4 मनुन ऊखला जात हूं. स्टेज 1 तो स्टेज 3, शुर्वाती ला सरजरी कि वा स्शेस्तर के या ही बेश्ट, उपचार पद्धती मननन पैंक्रेस कैंसर ला कि रिखास कैंसर ला समझली जाते ज़िए बाश्यरी कि शस्त्र कि यहा पॉसिबल नस्ते, शक्क्य नस्ते ते विड़ी आमी इतर उपचार पद्धती नसा उपएग करतो तो त्या मेदे कीमो थरेपी, रेडियो थरेपी, टार्गेटेड थरेपी या सगला गुष्टीन सा समावेश रोतों. तो ट्रीटमेंट एका शब्दा जर सांगाचे जाला, तर इट विल अल्वेश बी अ कॉंबेनेशन अप सर्जरी, फॉलओड बाइ कीमो थरेपी, प्लस माइनस रेडियो थरेपी. प्रत्यक अजर आवर आधुनी काही तरी उप्चार आलेले चाहित, तुम्हे थोड़के सांगित लग्ष्ट, पन तरी त्यावर प्रगत उप्चार कोंगते आहित, स्वाधुपिंदा चा करकोरोगावर, अलिकट चा कालात, काय रिसेंट डेवलपमेंट्स कीवा करने चाहित, पद्धती मदे अमुलागर बदर जालेला है, जैसे कि आज पसन दहा वर्षय चाह आधी, पैंक्रेटिक कैंसर, कि अधुपिंदा चा कैंसर, या जर सर्जरी शक्य नसेल, तर फक्त कीमोथरेपी दिली जाएची, पन आता सर्जिकल टेक्नोलजी एवर डेवल रोडेःदेरापी, कि वा केमोथरेपी आणि रोडेइज सेल एवर जी एवर 2 ज sharp distribution पर्षय पार्यबियों तर फेशेंटनी केहलों, एभर सी प्रेचाह सुपिंदा, एभर स्ट रवह्र संद। करुण कैंसर जो कि वा त्या करको रोगा चो प्रमान किथी आहे आनि त्या में ती फरक पड़ला है जानुन गिव शक्तो आनि त्या वेले स्पिशंट ला सरजरी एडवाइस करू शक्तो कि वा शस्त्रक्रिया एडवाइस करू शक्तो शस्त्रक्रिया पहले ओपन पद्धती ने जवाईची पन आच्चा कड़ात आपन हीच शस्त्रक्रिया रोबोटी के ली के ली के ली लापरोस्कोपी के ली सुद्धा करू शक्तो शस्त्रक्रिया तिल नवीन चेंजेस कि वा बदल कीमोथरेपी चुजर संगाईचे ज़ाल तर कीमोथरेपी मदे पन नवनवीन ड्रग्स कि वा मेडिसिंस जा है त्याले लाए आपन पहले चाले चालाद कीमोथरेपी ला रिस्पॉंस हा पास ते दहा टक्क्या साइच यह सुद्धा एक फार मोठी डेवलप्मेंट कि वा प्रोग्रेस आ है इन केमोथरेपी लाए याजा त्या थेरीपिस तुमी सांगीत लाए यानि इस वाधुपिंदा चा करकरो मनजे शंभर ड़के बार हूँ शकतो त्या तुन रुगन बाहर यहू शकतो पेश्टा ही र निदान जाले ला है पहले है कि वा दुसरा स्टेज मदे जर कोंत्या ही व्यक्ति सा कि वा रुगना चा स्वाधुपिंदा जा करकरो का सबद जर रिदान जाले तर नकिच तो यह तुन बाहर यहू शकतो स्टेज थी मदे ट्रीटमेंट केलावर सुद्धा आजार परत यह स्टेज फोर ला शंबर टक के क्योर है पॉसिबल नहीं है अथा स्वाधुपिंदा बरस लोकाना महीत नस्ता कि ते एक्जेक्टली काया ता तुम्ही तैसा आरतातर सांगित लापन ते शरीड़ा मदे नहीं कोंत्या भागाता स्था स्वाधुपिंदा मंजे पैंक्रियास this – नहीं जनेすि कि अठीड़ा मत उता स्वाधुपिंदा मांसा बास मारत प्रिटॉपिंदा सै काया स्बस्क्रीवाज कि बरस व कि दोना हुँपिंदा मंग पांट में सी करेंदा मधीत स्वाधुपिंदा नहीं नहीं परनी नच्性ए अगण सिक्रेट माग स्वाधु पिंड़ ने कशा प्रकारे करता अपला बॉडी मदे। स्वाधु पिंड़ यह एक में वा असा हुए हए जला एंडोक्राइण और एंग्जोग्राइण यह दोनी प्रकार चे हार्मोन सानी फंक्शन से सिग्रेट करता। पैंक्रियास स्वाधुपिंडा चे जे एक्जोक्राइन फंक्षन आहे त्या मधे अपन जी पच्छन क्रिया आहे तच्छा साथी लागनारे फार महत्वा चे असे हार्मोन्स दसे लाइपेज, आमाइलेस, प्रोटियेस ये सगले स्वाधुपिंडा मधे तयार होता अनि एं स्वाधुपिंडा चे जे एक्टले पैंक्रियास हे तच्छा मधू द founder थे दयार हंबिदा फारी बें गरी आपने में स्वाधुपिंडा थे जे इंगले श्यू करोग यह विच्यावर चर्चा करतों तर पुन्ना एक चर्च कड़े वोग यह तर दोक्टर स्वाधुपिंडाचा करोग मनजे निमकर काय यह बदल सवीस तर संगा जब लुट जब शाधुपंदा चाहने नॉर्म पेशए थात्व, शामान्य पेशी जब शाधूपंदा चाहने नॉर्मान्य पेशी यह जब अन्गूंट्रोलिबली डिवाइड होताः, विभाजित होताः, ते वहां पैंक्रेस प्रपिंदा माधे एक त्यूमर्चा कि गा संकल्पना है। सामान्य वेक्तिन साथे स्वाधुपेंडा चा करकरोगी एक ब्लांकेट टर्म कि वा एक कौमन संकल्पना है। अमाला कमी 10-15 वेगला प्रकार चे घटक किवा वेगला प्रकार चे अधलोने अताथ। आनि प्रतिक करकोरोगा चे लक्षन, कार्न और ट्रिट्मेंट थी वेगला प्रकारे डिपेंड करते। आपन तसे बागाया लागेला तर स्वाधुपिंदा था क्यांसर हा का यवडा कॉमन क्यांसर समझला जातने हाँ प्रगद देशान मदे बंजे वेस्टर्न वर्ल्ड में जासते कॉमन आहे दन आवर कंट्री पन जवा तैसा मॉर्टालिटी कि वा तंच सिवेर्नेस अपन समझला जातनों डॉक्टर राजिश अता मद्यपान या मुण गासा लिवर्वर परिणाम होतो तसा स्वाधुपिंदा वर पन येशी का इफेक्ट्स हो शकततका हो मद्यपान हे डिफिनिटली स्वाधुपिंदा जा करको रोगाशी रिलेटेड एक आहे मद्यपान हे स्व कि वहां पॉन आप दोब दो मोष्ट पॉम आपन आप इंपोरेटन रिस्क फैक्टर कि वहां कॉज़र्टी वैक्टर आपकर आपल परिश्युपिंदा जातनों नंतर करना नीग पान करें तो तेवा तेवाद जो आपक्राइश चाहर्न नॉर्मल पेशी आया तर ना था आम जाले एक जाले अवर शाना तर ना करको से पर बगूरशन हो शक्त तो नक्कित्स त्या व्यक्तिनी मध्यपान करो नहीं, शारिरिक एग्जरसाइज करना फार गरजेचा है, शारिरिक स्थूलपना टालना फार गरजेचा है, श्मोकिंग, कि वार टोबैको कंजप्शन इनी फर्म, ते सुद्धा अवाइड करेला पाईजे, कि वार टालायला पाईजे, शारिक एक अंधरिते सगली व्यस्ना, व्यस्ना ही टालायला पाईजे, तो डॉक्टर तुमी याडिकाने आलातानी खूप चांगली माहिती आमच दॉक्टर राजेश हिंदे यंचा कडून सविस्तर माहिती घिरली, तुमी याणना स्क्रीन वर दिलीले नंबर वर संपर्का करू शकता, कारिक्रमा ताता बले जाली ये इतेस थामनेची, ताज़ा बातम्यान करिता पहात रहा, जीचो विस्तास